आउम शांतेंग आच 17 नवंबर 2020 बाबा के महावाक्चे हैं मिथे बच्चे बाप आए हैं वाइसलस दुनिया बनाने तुम्हारे केरेक्टर सुधारने तुम भाई भाई हो तो तुम्हारी दृष्टी बहुत शुद्ध होनी चाहिए प्रश्ण है तुम बच्चे बेफिकर बादशाहा हो फिर भी तुम्हे एक मूल फिकरात अवश्य होनी चाहिए कौनसी उत्तर है हम पतित से पावन कैसे बने यह है मूल फिकरात ऐसा ना हो बाप का बन कर फिर बाप के आगे सजाएं खानी पड़े सजाओं से छूटने की फिकरात रहे नहीं तो उस समय बहुत लज्चा आएगी बाकिं तुम बे परवाह बादशाह हो सबको बाप का परीचे देना है कोई समझता है तो बेहत का मालिक बनता नहीं समझता है तो उसकी तकदीर तुम्हे परवाह नहीं अम शांति रुहानी बाप जिसका नाम श्व है वहबैट अपने बच्चों को समझाते है रुहानी बाप सभी का एक ही है पहले पहले यह बात समझानी है तो फिर आगे समझना सहज होगा अगर बाप का परीचैही नहीं मिला होगा तो प्रश्ण करते रहेंगे पहले पहले तो यह निश्चे कराना है सारी दुनिया को यह पता नहीं है कि गीता का भगवान कौन है वह कृष्ण के लिए कह देते हम कहते परम्पता परमातमाश्व गीता का भगवान है वही घ्यान का सागर है मुख्षे है सर्व शास्त्रमाई शिरोमणी गीता भगवान के लिए ही कहते है ही प्रभु तोरी गतमत न्यारी कृष्ण के लिए ऐसे नहीं कहेंगे बाप जो सत्य है वह जरूर सत्य ही सुनाएंगे दुनिया पहले नई सतु प्रधान थी अभी दुनिया पुरानी तमु प्रधान है दुनिया को बदलने वाला एक बाप ही है बाप कैसे बदलते है वह भी समझाना चाहिए आत्म जब सतु प्रधान बने तब दुनिया भी सतु प्रधान स्थापन हो पहले पहले तुम बच्चों को अंतर मुख होना है जास्ती तीक तीक नहीं करनी है अंदर घुसते है तो बहुत चित्र देख पूछते ही रहते हैं पहले पहले समझानी ही एक बात चाहिए जास्ती पूछने की मार्जिन ना मिले बोलो पहले तुम एक बात पर निश्चे करो फिर आगे समझाए फिर तुम 84 जन्मों के चक्र पर ले आ सकते हो बाप कहते हैं मैं बहुत जन्मों के अंत में प्रवेश करता हूँ इनको ही बाप कहते हैं तुम अपने जन्मों को नहीं जानते हो बाप हमको तुझा पिता ब्रह्माद्वारा समझाते हैं पहले पहले अल्फ पर ही समझाते हैं अल्फ समझने से फिर कोई संचे नहीं होगा बोलू, बाप सत्य है, वह भी असत्य नहीं सुनाते, बेहत का बाप ही, राजयोग सिखलाते है, शिवरात्री गाई जाती है, तो जरूर शिव यहाँ आये होंगे न, जसे कृष्ण जयनती भी यहाँ मनाते है, कहती है, मैं ब्रम्हा द्वारा स्थापना करता हूं, उस एक ही निराकार बाप के सब बच्चे है, तुम भी उनकी उलाद हो, और फिर प्रजापिता ब्रम्हा की भी उलाद हो, प्रजापिता ब्रम्भाद्वारा स्थापनाकिं तो जरूर ब्राम्भण ब्राम्भणियां होंगे बहन भाई हो गए इसमें पवित्रता रहती है ग्रहस्त व्यवार में रहते पवित्र रहने की यह है भीती बहन भाई है तो कभी क्रिमिनल द्रिष्टी नहीं होनी चाहिए एक किस जन्म द्रिष्टी सुधर जाती है बाप ही बच्चों को शिक्षा देंगे ना केरेक्टर सुधारते है अभी सारी दुनिया के केरेक्टर सुधरने है इस पुरानी पतित दुनिया में कोई केरेक्टर नहीं सब में विकार है यह है ही पतित वीश्यस दुनिया फिर वाइसलस दुनिया कैसे बनेगी सिवाए बाप के कोई बना ना सके अभी बाप पवित्र बना रही है यह है सब गुप्त बाती हमात्मा है आत्मा को पर्मात्मा बाप से मिलना है सब पुरुशांत करती ही है भगवान से मिलने के लिए भगवान एक निराकार है लिब्रेटर गाइट भी पर्मात्मा को ही कहा जाता है दूसरे धर्म वाले कोई को लिब्रेटर गाइट नहीं कहेंगे परंपिता पर्मात्मा ही आकर लिब्रेट करते है अर्थात तमुप्रधान से सतुप्रधान बनाते है गाइड भी करते हैं, तो पहले पहले यह एक ही बात बुद्धी में बिठाओ, अगर न समझी, तो छोड़ देना चाहिए, अल्फ को नहीं समझा, तो बेज से क्या फाइदा भल चले जाए, तुम मुझो नहीं, तुम बेपर वहा बात्शहा हो, असुरों के विधन पढने ही यह है ही रूत्र ज्यान यज्ज्जे, तो पहले पहले बात का पड़िचे देना है, बात कहते हैं मनमना भवर, जितना पुरुशार्थ करेंगे, उस अनुसार पद पाएंगे, आदि सनातन देवी देवता धर्म का राज्जे स्थापन हो रहा है, इन लक्षमी नारायन की दिनाइस्टी है, और धर्म वाले कोई दिनाइस्टी स्थापन नहीं करते हैं, बाप तो आकर सबको मुक्त करते हैं, फिर अपने अपने समय पर और और धर्म स्थापकों को आकर अपना धर्म स्थापन करना है, विध्धी होनी है, पत्त बनना ही है, पत्त से पावन बनाना यह तो बाप का ही काम है वह तो सिर्फ आकर धर्म स्थापन करेंगे उसमें बढ़ाई की बात ही नहीं महिमा है ही एक की वो तो क्राइस्ट के पिछाड़ी कितना करते हैं उनको भी समझाया जाए लिबरेटर गाइड तो गौड़ फादर ही है बकी क्राइस्ट ने क्या किया उनके पिछाड़ी कृष्यन धर्म की आत्माई आती रहती है नीचे उतरती रहती है दुख से छुडाने वाला तो एक ही बात है यह सब पॉइंट्स बुद्धी में अच्छी रीती धारण करनी है एक गौड़ को ही मरसीफल कहा जाता है क्राइस्ट कोई दया नहीं करते एक भी मनुश्य किसी पर मरसी नहीं करते मरसी होती है बेहद की एक बाप ही सब पर रहम करते हैं सत्युग में सब सुक शान्ती में रहते हैं, दुख की बात ही नहीं, बच्चे एक बात, अल्फ पर किसको निश्चे कराते नहीं, और और बातों में चले जाते हैं, फिर कहते गलाही खराब हो गया, पहले पहले बाप का परीचे देना है, तुम और बातों में जाओ ही नहीं, बोलों, बाप तुम सत्य बोलेंगे न, हम बीके को बाप ही सुनाते हैं, यह चित्र सब उसमें बनवाए हैं, इसमें संशे नहीं लाना चाहिए, संशे बुद्धी विनश्यंती, पहले तुम अपने को आत्मा समझ, बाप को जात करूं, तो विकर्म विनाश होंगे, और कोई उपाए नहीं, पतित पावन तुम एक ही है न, बाप कहते हैं, देहे के सब संबंद छोड, मामेकम शात करूं, बाप जिसमें प्रवेश करते हैं, उनको भी फेर पुरुशार्थ कर, सतोप्रधान बनना है, बनेंगे पुरुशार्थ से, फिर ब्रम्भा और विश्णों का कनेक्शन भी बताते हैं, बाप तुम ब्राम्भणों को राजयोग सिखलाते हैं, तो तम व विश्णों पुरी के मालिक बनते हो, सिर तुम ही 84 जन्मले अंत में शुद्र बनते हो, सिर बाप आकर शुद्र से गाम्भण बनाते हैं, ऐसे और कोई बता ना सके, पहली पहली बात है बाप का परिच्वे देना, बाप कहते हैं, मुझे ही पतितों को पावन बनाने, यहां आना पड़ता है, ऐसे नहीं कि उपर से प्रेरणा देता हूं, इनका ही नाम है भागीरत, तो जरूर इनमे ही प्रवेश करेंगे, यह है भी बहुत जन्मों के अंत का जन्म, सिर सतु प्रधान बनते हैं, उसके लिए बाप युक्ती बताते हैं, कि अपने को आत्मा समझ मामे कम जात करो, मैं ही सर्व शक्ती मान हूं, मुझे जात करने से तुम्हारे में शक्ती आएगी, तुम विश्व के मालिक बनेंगे, यह लक्ष्मी नारायन का वर्षा, इन्हों को बाप से मिला है, कैसे मिला वह समझाते हैं, प्रदर्शनी म्यूजियम आदी में भी, तुम कह दो कि पहले एक बात को समझो, फिर और बातों में जाना, यह बहुत जरूरी है समझना, नहीं तो तुम दुख से छूट नहीं सकेंगे, पहले जब तक निश्चे नहीं किया है, तो तुम कुछ समझ नहीं सकेंगे, इस समय है ही भष्टाचारी दुनिया, देवी देवताओं की दुनिया, श्रेश्ठाचारी थी, ऐसे ऐसे समझाना है, मनुष्यों की नबस भी देखनी चाहिए, कुछ समझता है या तवाई है, अगर तवाई है तो फिर छूड देना चाहिए, ताइम वेस्ट नहीं करना चाहिए, चात्रक पात्र को परखने की भी बुध्धी चाहिए, जो समझने वाला होगा, उनका चहरा ही बदल जाएगा, पहले पहले तो खुशी की बात देनी है, बेहद के बाप से बेहद का वर्सा मिलता है ना, बाबा जानते है, जात की जात्रा में, बच्चे बहुत धिले है, बाप को जात करने की महनत है, उसमें ही माया बहुत विखन डालती है, यह भी खेल बना हुआ है, बाप बैट समझाते है, कैसे यह खेल बना बनाया है, दुनिया के मनुष्ये तुम रिंचक भी नहीं जानते, बाप की जाद में रहने से, तुम किसको समझाने में भी एकरस होंगे, नहीं तो कुछ न कुछ नुक्स यनि कमी निकालते रहेंगे, बाबा कहते है, तुम जास्ती कुछ भी तकलीफ, ना लो, स्थापना तुम जरूर होनी ही है, भावी को कोई भी ताल नहीं सकते, खुलास में रहना चाहिए, बाप से हम बेहत का वर्सा ले रहे है, बाप कहते है, मा में कम जाद करू, बहुत प्रेम से बैट समझाना है, बाप को जाद करते, प्रेम में आसु आजाने चाहिए, और तुम सभी संबंद है, कल युगी, यह है रोहानी बाप का संबंद, यह तुम्हारे आसु भी विजे माला के दाने बनते है, बहुत थोड़े है, जो ऐसा प्रेम से बाप को जाद करते है, कोशिश कर, जितना हो सके, अपना टाइम निकाल, अपने भविश्य को उचा बनाना चाहिए, प्रदर्शनी में इतने धेर बच्चे, नहीं होने चाहिए, ना इतने चित्रों की दरकार है, नंबर वन चित्र है, गीता का भगवान, कौन, उसके बाजों में, लक्ष्मी नारायन का, सीडी का, बस, बकि इतने चित्र, कोई काम के नहीं, तुम बच्चों को, जितना हो सके, जाद की जात्रा को, बढ़ाना है, मूल फिकरात रखनी है, कि पतित से पावन, कैसे बने, बाबा का बन कर, और फिर, बाबा के आगे जाकर, सजा खाई, यह तो बढ़ी, दुरगती की बात है, अभी जाद की जात्रा पर, नहीं रहेंगे, तो फिर बाब के आगे, सजा खाने समय, बहुत बहुत लज्जा आएगी, सजा ना खानी पड़े, यह सबसे जास्तिं, तुम रूप भी हू, बसंत भी हू, बाबा भी कहते है, मैं रूप भी हू, बसंत भी हू, छोटी सी बिंदी हू, और फिर, ज्यान का सागर भी हू, तुम्हारी आत्मा में, सारा ज्यान भरते है, चोरासी जन्मों का, सारा रास, तुम्हारी बुद्धी में है, तुम ज्या का स्वरूपबन ज्यान की वर्षा करते हो ज्यान का एक एक रत्न कितना अमुल्य है इनकी वेल्यू कोई कर ना सके इसलिए बाबा कहते है पदमा पदम भागेशाली तुम्हारे चरणों में पदम की निशानी भी दिखाते है इनको कोई समझ ना सके मनुश्य पदम पती नाम रखते है समझते है इनके पास बहुत भन है पदम पती का एक सरनेम भी रखते है बाप सब बाते समझाते है फिर कहते है मूल बात है कि बापको और चुरासी के चक्र को जात करो यह knowledge भारतवासियों के लिए ही है तुम ही 84 जन्म लेते हो यह भी समझ की बात है ना और कोई सन्यासी आदी को स्वदर्शन चक्रधारी भी नहीं कहेंगे देवताओं को भी नहीं कहेंगे देवताओं में ज्यान होता ही नहीं तुम कहेंगे हमारे में सारा ज्यान है इन लक्ष्मी नारायन में नहीं है बापतु यथार्थ बात समझाते है ना यह ज्यान बड़ा वंडर्फुल है तुम कितने गुप्त स्जूडेंट हो तुम कहेंगे हम पाठशाला में जाते हैं भगवान हमको पढ़ाते हैं एम अबजेक्ट क्या है हम यह यानि लक्षमी नारायन बनेंगे मनुष्य सुनकर वंडर खाएंगे हम अपने हेड ओफिस में जाते हैं क्या पढ़ते हो मनुष्य से देवता बैगर से प्रिंस बनने की पढ़ाई पढ़ रहे हो तुम्हारे चित्र भी फर्स्ट क्लास हैं धन दान भी हमेशा पात्र को किया जाता है पात्र तुमको कहां मिलेंगे शिव के लक्ष्मी नारायन के राम सीता के मंदिरों में वहा जाकर तुम उन्हों की सेवा करू अपना टाइम वेस्ट नहीं करू गंगा नदी पर भी जाकर तुम समझाओ पतित पावनी गंगा है यह परमपिता परमात्मा है सर्व की सदगती यह पानी करेगा यह बेहद का बाप करेगा तुम इस पर अच्छी रीती समझा सकते हो विश्व का मालिक रास्ता बताते हो दान करते हो कोडी जैसे मनुष्य को हीरे जैसे विश्व का मालिक बनाते हो भारत विश्व का मालिक थाना तुम ब्रामभणों का देवताओं सिधियत्तम कुल है यह बाबा तो समझते हैं मैं बाप का एक ही सिकी लदा बच्चा हूं बाबा ने हमारा यह शरीर लोन पर लिया है तुम्हारे सिवाई और कोई भी यह बाते समझ ना सके बाबा की हमारे पर सवारी की हुई है हमने बाबा को कोले पर बिठाया है अर्थात शरीर दिया है किस सर्विस करो उनका एवजां सिर्वह कितना देते हैं जो हमकों सबसे उँच कंधे पर चड़ाते हैं नंबर वन ले जाते हैं बाब को बच्चे प्यारे लगते हैं तो उनकों कंधे पर चड़ाते हैं ना मा बच्चे कों सिर्फ गोद तक लेती हैं बाब तों कंधे पर चड़ाते हैं पाटशाला कों कभी कलपना नहीं कहा जातां स्कूल में हिस्ट्री जियोग्रॉफी पढ़ते हैं तो क्या वह कलपना हुई यह भी वाल्ड की हिस्ट्री जियोग्रॉफी है ना अच्छा मिठे मिठे सिकलदे बच्चों प्रति मात पता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉनिंग रुखानी बाप की रुखानी बच्चों को नमस्ते रुखानी बच्चों की रुखानी बाप दादा को गुड मॉनिंग और नमस्ते धालना के लिए मुखे सार है पहला बहुत प्रेम से बैट कर रुहानी बाप को जाद करना है, जाद में प्रेम के आसु आ जाएं, तो वह आसु विजे माला का दाना बन जाएंगे, अपना समय भविश्य प्रालप्थ बनाने में सफल करना है, दुसरा अंतर मुखी हो सबको अल्फ का परीच्वे देना है, ज्यादा तीक तीक नहीं करनी है, एक ही फुरना रहे के ऐसा कोई कर्तव्वे ना हो जिसकी सजा खानी पड़े, वर्दान है शुग भावना से सेवा करने वाले बाप समान अपकारियों पर भी उपकारी भवर, जैसे बाप अपकारियों पर उपकार करते हैं, ऐसे आपके सामने कैसी भी आतमा हूं, लिकिन अपने रहम की वृती से, शुब भावना से उसे परिवर्तन कर दो, यही है सच्ची सेवा, जैसे साइन्स वाले रेत में भी खेती पैदा कर देते हैं, ऐसे साइन्स की शक्ती से रहम दिल बन अपकारियों पर भी उपकार कर धरनी को परिवर्तन करों, स्वपरिवर्तन से, शुब भावना से कैसी भी आतमा परिवर्तन हो जाएगी, क्योंकि शुब भावना सफलता अवश्य प्राप्त कराती है, स्लोगन है ज्यान का सिमरण कर अपर भी आतमि के अदू Hier जह मको पर करोगी, क्योंकि शुब भावना से, शुब भारि नाहीं, स्वार्तक पर भी उस्वार्तन करता अभी शुब।